को लेकर यूपी पुलीस की टीम बांदा के लिए रवाना हो चुकी है मुक्तार अंसारी अब तक पंजाब के रोपर जेल में बंद था लेकिन सुप्रिम कोट के निर्देश के बाद अब उसे यूपी के बांदा जेल में शिफ्ट कर दिया जाएगा बंदा रवाना होने से पहले यूपी पुलीस ने कागजी ओप्चारिक टाएंपूरी की इस पर पूरे ऑपरेशन को यूपी पुलीस क्लीट कर रही है मुक्तार अंसारी को पंजाब से हर्याना के रास्ते यूपी लाया जाएगा जिसके मद्दे नजर बागपत में सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये गए है यूपी पुलीस के 150 जबान मुक्तार अंसारी के साथ हैं इन 150 पुलीस कर्मियों में यूपी के पी एसी की एक कमपनी भी शामिल है सुप्रीम कोट के आदेश के मुताबक 8 अपरेल से पहले मुक्तार को यूपी पुलीस के हवाले करना है जिसके बाद पंजाब के ग्रेव विभाग ने यूपी को चिठी लिखी थी पंजाब के रोपड की रूपनगर जेल में बंद मुक्तार को यूपी के बांदा जेल लाया जाना है बांदा जेल में मुक्तार को लाया जाने से पहले वहां की सुरक्षा बढ़ा दी गई है बांदा जेल की गेट पर पुलीस सुरक्षा बूत बनाया गया है जेल के बाहर पुलीस चौकी पर अतिरित्थ पुलीस कर्मियों की तैनाती की गई है जेल में मुक्तार जिस बैरक में उसकी किले बंदी भी की गई है तो इस दो तस्वीर हैं आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं जहाँ पर पहली तस्वीर है रोपड जेल से मुक्तार अंसारी की निकलते हुए वहीं दूसरी तस्वीर यूपी पुलीस का काफिला है जहाँ पर मुक्तार अंसारी को बांदा जिल शिफ्ट करने की प्रक्रिया चल रही है